हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं सर्दियों के समय में खजूर खाने के क्या फायदे होते हैं। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है कि सर्दियां आ चुकी हैं और इस सर्दियों में अनेकों प्रकार के आपके इन्फेक्शन और भी ढेर प्रकार की बीमारियां होने के चांसेस रहते हैं। उसी कड़ी में जब आप खजूर खाते हो तो जैसा कि आपको पता है कि जो खजूर है ना, एक नेचुरल कंटेंट है जो को जो कि यहाँ पे बहुत ही अच्छे अच्छे कंटेंट यहाँ पे रखता है। चाहे वो नेचुरल शुगर की बात कर लें, फाइबर की बात कर लें, प्रोटीन की बात कर लें, vitamin, amino acid, fatty acid, ढेर सारे अच्छे और यहाँ पे नेचुरल कंटेंट इस खजूर में पाया जाता है। और अगर आप खजूर सही समय पे सही तरीके से खा रहे हो, सर्दियों में खा रहे हो, तो आपके ढेर प्रकार की जो बीमारियां हैं, जो बॉडी में तकलीफें हैं, उसको दूर करने के लिए खजूर एक बेस्ट यहाँ पे औषधि कह लो या कह लो एक स्रोत माना जाएगा। तो आज हम जानेंगे इस खजूर के अंदर क्या-क्या चीजें पाई जाती हैं मेनली, उसकी बात करेंगे, और सर्दियों में खजूर खाने के क्या-क्या बेहतरीन फायदे हो सकते हैं, आपके बॉडी पे क्या-क्या अच्छे प्रभाव पड़ सकते हैं, उसकी भी चर्चा करेंगे। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि भैया सर्दियों के टाइम जब खजूर आप खाते हो तो उसमें क्या-क्या मिलता है। भैया खजूर को देखिए हम सुपर फूड भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें जो नेचुरल शुगर की भरपूर मात्रा पाई जाती है। पंद्रह तरह के इसमें मिनरल्स होते हैं जो कि बॉडी को आवश्यक होते हैं, उसकी पूर्ति करता है। चौदह तरीके के फैटी एसिड जो होते हैं बॉडी के, उसकी भी पूर्ति करने के लिए खजूर खाया जाता है। साथ ही साथ तेईस प्रकार के अमीनो एसिड पाए जाते हैं और छह प्रकार के विटामिन, मतलब ऐसे जो भी इसेंशियल विटामिन हुए, इसेंशियल आपके न्यूट्रिएंट हुए, इसेंशियल आपके मिनरल्स हुए, सब कुछ इस खजूर के अंदर पाया जाएगा। और अगर आप खजूर सही समय पे सही तरीके से खा रहे हो तो कहीं ना कहीं आपके बॉडी के लिए बेस्ट माना जाएगा। अगर हम बात करते हैं डियर कि खजूर खाने में और सर्दियों खाने में क्या फायदा होता है सर्दियों में, तो सबसे पहली बात है बॉडी में कहीं सूजन है, इन्फ्लामेशन है सर्दी के समय, तो उसको ठीक करता है खजूर। साथ ही साथ हड्डियों की मजबूती के लिए भी खजूर का बेस्ट और बेहतरीन यहाँ पे रोल देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ अगर आप खजूर खा रहे हो तो आपकी स्किन भी ग्लो करेगी, स्किन ग्लोइंग बनती है, जो दाग धब्बे ब्लेमिशेस होते हैं उसको भी दूर करने के लिए खजूर खाना बहुत ही बेस्ट माना जाता है। साथ ही साथ अगर आप डायबिटीज वाले पेशेंट है तो ब्लड के शुगर को मेंटेन करता है, नेचुरल शुगर है तो बहुत ज्यादा डायबिटीज को भी नहीं बढ़ाएगा, शुगर को भी नहीं बढ़ाएगा, तो आप इसे खजूर खा सकते हो खाली पेट। फिर अगर हम बात करते हैं आपका सर्दी जुकाम से बचाने के लिए, सर्दी जुकाम से राहत देने के लिए भी खजूर आपका बेस्ट माना जाता है। खजूर खाना बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं भैया एनर्जी बढ़ाए, जी हाँ, खासकर अगर हम एनर्जी की बात कर लें, जो आपके बॉडी में एनर्जी देना, स्टेमिना देना, इन सभी चीज़ों के लिए खजूर का सेवन बहुत ही बेस्ट माना जाता है।
अगर हम बात करते हैं कॉन्स्टिपेशन, कब्ज की समस्या, जब आपका पेट साफ नहीं हो पाता, बहुत ज़्यादा स्टूल हार्ड हो जाता है और आपके पाचन शक्ति यहाँ पे घट जाती है, तो उस कंडीशन को जब आप कॉन्स्टिपेशन बोलते हो, तो कॉन्स्टिपेशन की समस्या में भी इसे खाना बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल माना जाएगा। फिर बात करते हैं अस्थमा की कंडीशन में। जी हाँ, जो अस्थमेटिक पेशेंट हैं, जिनको सीओपीडी की समस्या है, बहुत ज़्यादा सांस लेने में दिक्कत होती है, दमा वाले पेशेंट हैं, उन पेशेंट में भी इसका सेवन करना बहुत ही ज़्यादा लाभकारी या बेनिफिशियल माना जाता है। वो वाले पेशेंट भी इसे कंज्यूम कर सकते हैं। तो अगर हम बात करते हैं, चाहे वो इन्फ्लामेशन को दूर करने की बात हो, वहां पे भी खजूर का बेस्ट रोल होगा। साथ ही साथ हड्डियों की मजबूती को लेकर के बात हो, या स्किन की ग्लोइंग की बात हो, या फिर डायबिटिक पेशेंट की बात हो, ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करने की बात हो, अथवा सर्दी जुकाम की बात हो, उसमें भी राहत दिलाने का काम करेगा। फिर अगर हम बात करते हैं कि आपका एनर्जी को बढ़ाएगा, स्टेमिना को बढ़ाएगा, पुरुषों के सेक्सुअल लाइफ, सेक्सुअल हेल्थ के लिए भी खजूर का सेवन बेस्ट होता है। या फिर कॉन्स्टिपेशन की बात कर लें, अस्थमा की बात कर लें, हर जगह कहीं ना कहीं इसका रोल, इसका सेवन करना बहुत ही बेनिफिशियल माना जाता है। कैसे खा सकते हैं आप लोग? खाली पेट खा सकते हैं, दूध के साथ मिला के खा सकते हैं, ड्राई फ्रूट के साथ इसका लड्डू बना के खा सकते हैं। जैसे भी आपको खाना है इसको जरूर खा सकते हैं। इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे कंटेंट है जो कि कहीं ना कहीं आपके बॉडी के लिए बेस्ट माना जाता है। बॉडी के हर एक फंक्शन के लिए यहाँ पे इसका बहुत ही बेहतरीन रोल देखने को मिलेगा। सो, इस वीडियो में आपने जाना कि भैया सर्दी के समय में खजूर खाने के क्या-क्या फायदे हो सकते हैं, क्या-क्या आपके शरीर पे बेहतरीन असर दिखा सकता है। जानकारी अच्छी लगी हो, कुछ सीखने को मिला हो तो औरों तक जरूर Share करें। इसी तरीके से ढेर सारे हेल्थ से जुड़े टॉपिक के वीडियो यहाँ पे मिल जाएंगे, उसको विजिट कीजिएगा, लाइक से सब्सक्राइब करते रहिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक की information के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much, all the very best.